साथियो नमस्कार मैं हो एड़ बुगर सोग चोधरी आज हम बात करेंगे सवधी अरभिया से रिलेटेड आलेंगी पांच से दिन से मैं पर्सनली सवधी से रिलेटेड वीडियो नहीं बना पाता हूं क्योंकि टाइम बहुत कम मिल पाता है यह अपडेट मैं इसलिए देना होँ आपको पता इन बातों का जितनी ज्यादा इस्टिक लोग डुक्त रहेंगे वहां पर क्राइम होने का संभावना जीरो जाती आलांकि होते हैं लेकिन वो उनको पस्ताना पड़ता है तो कुछ फाइन से रिलेटेड कुछ वीजा से रिलेटेड टिकट से रिलेटेड आगे हम बात करेंगे तो वीडियो पूरा देखिएगा अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें अगर आप फेस्बुक पे देख रहें तो पेच को लाइक जरूर कर लें आप यूटूब पे देख रहें तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हर रोज आपको विदेश से रेलेटर सफार मेसन यापके मिलती रहे तो चलिए अपन सुरुआत करते हैं बात करें करोना अप्टेट की तो करोना भी सवाला के करीब पहुंच गया है यानि दस दिन के अंदर सवाला के करीब आंगड़ा पार कर गया साड़े तीन हजार के करीब मोत हो गई ठीक है औ लगबग 67,000 पलस अभी positive case हो चुके हैं सवुदी में और 365 के करीब इभी तक मौत हो चुकी है अलागी recovery आंकड़ा ठीक है लगबग 40,000 49,000 के करीब recovery आंकड़ा है लेकिन फिर भी इस्तिती खराब इसको देखते हैं सवुदी कोर्मिन आपको पता साथ यो कर्फ्यू लगा द सकता है कि आप कमा के उतार नहीं पाओगे तो चलिए मैं सोटली तरीके से बता देता हुँ सब पर हम बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं साथियों दुकंदार अगर आप मालो emergency आपको निकलना पढ़ रहा है आप शोप पे चले गए उसोपे पांस से ज्यादा लोग ख आपका जुरुमाना लग सकता है इससे तो बच लें आप फोड़ा सा या फिर इस तरह से जाएं कि पांस से ज्यादा social distancing disturb नहीं होगा उसमें आपका नंबर आ गया तो वैस दिक्कत हो जाएगी पास तोर से अजनीबियों के लिए यानि गेर मुल्किया आप इंडियान पाक कर दिये जाओगे जेल काटने के बाद आपको इंडिया बेश दिये जाएगा लाइफ टाइम बेन करके तो आप देख लो भाई जुरुम तो जोटा सा गलती क्या करोगे निकल के लाप्रवाशी दुकान पर पहुंच गे बार पहुंच गे इस करोना की इस्तितिमें लोग जाधा शात्यू कि एक बंदा था उसने कोई कंपटा ने को से कहां में कैसे इंडिया में जिसको बोलते हैं इमर्जेंसी कारड लेकि वो कोई पर्सनल के चला गया है वीडियो डाल दीय कि ये देखो मैं कंपटा के कांप से मेरे पर्सनल काम कर रहा हूं और वह वहां के किसी को दूसरे को दे देना यार तू ले तू तू तेरा काम कर ले या पास तो हता है आपको कि यहां से लेके वहां तक जाने का या कोई समान लेकर आने का उस पास से आप यूज कर रहे हो दूर दूर तक जाके परसनल काम कर रहे हो तो दिक्कत हो सकती है बहुत बड़ी मु वीडियो आलांकि पहले डाल दिया था मैंने डाला था सुबह नाइट का शूट किया वा था और गोवर्मिन ने 22 में श्याम तक गोशना यह आधिकारी गोशना यह थी उस पेज को बढ़ा के मिशन टू है उसको 13-14-15 जून तक कर दिया गया है हां जी सातियो और फ्लाइट क में के बाद में बहुत सारी फ्लाइट हैं साओधी से रिलेटेड तो जिनको इमर्जेंशी है सब को निकाल लिया जाएगा दिरे दिरे करके तो थोड़ा सा इसमें वेट करें तिसरा लोगों का क्यों सकता है बहुत सारे लोगों का कि जो वीजा नए वाले हैं जिनके वीजा कैंसिल करके लेकिन अभी का ये नियूज निकल के आ रही है कि जो वीजा लग गए आपके पासपोर्ट में कैसे भी है वो कैंसिल नहीं होने वाले उनको जैसे यह मामारी खतम होगी आपको बुला लिया जाएगा कंपनी की तरफ से जो भी प्रोसेस होगा वो आगे यूडियों पता लगेगा आगे नियूज में पता लगेगा लेकिन अब तक लिए निकल के ही आ रही है कि आपके वीजा हो खतम नहीं होंगे आप खराब नहीं जाओगे आपका वीजा से आप सवदी पहुंच सकते हो जैसे यह मामारी खतम होती है आपके कंपनी के प्रोसेस हैं जो स्टाविंग होग चुके जिनका मेडिकल वगेरा अंडर प्रोसेस है न वह वीजा कहीं नहीं जाने वाले वह आपके सेप है तो टेंशन लेने की जौरत नहीं है तो साथियो इद आपको सब भाईयों को मुबारक हो जल्दी पांच दिन गर में रहके लोकड जाने मातव